दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Barana Warriors versus TVH के बीच होने वाले इसके पहले इसलिए तीन मैच के बारे में एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताने वाला हूँ। कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने और बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन रिस्की प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको इस मैच जीएल जिताने में मदद कर पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको अपने तरफ से एक ही काम करना है, आपको हमारी खुद की फाइनल टीम से हो, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा तो वो लाइनअप आने के बाद ही मालूम चलेगा कि कौन से प्लेयर्स खेल रहे हो कौन से नहीं खेल रहे। तो जो भी फाइनल टीम होगी वो मैं आखिरी के पांच मिनट में स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में भेज दूंगा, तो ज्वाइन करना मत भूलना, आप भी उस टीम से खेल सकते हो। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर पिन किया हुआ लिंक देखने को मिल जाएगा, जहां से आप अभी का भी फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो सीधे सीधे आप कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। लेकिन हाँ, हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको ज्वाइन होना जरूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम में जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही हो गया ना तो सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट आप ऐसे ही वॉन कर सकते हो। बैरेना और वॉरियर्स की टीम इस सीजन में अपने दस मैचेस के लिए पांच मैच जीत करके रही, बाकी बचे वो पांचों हार करके आ रही है। वही जो सामने TVH की टीम था वॉली हाइकर्स की टीम ने भी इस सीजन में दस मैचेस के लिए पांच मैच जीत करके रही है, बाकी के बच्चे चार मैच हार करके रही है और एक मैच इनका बारिश की वजह से कैंसिल हुआ है। मुझे लगता है कि दोनों ही एकदम बराबरी की टीम है। तो आपको एक काम करना है कि बल्लेबाज और बॉलर्स को यानी कि प्लेयर्स को फोकस करना है। आपको क्या लग रहा है कौन सा प्लेयर इस मैच में चल सकता है, क्योंकि टीम के ऊपर प्रेडिक्शन कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। जो भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी ना, जो भी टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी आपको उसको बॉलर्स को ज्यादा लेकर के चलना है, और जो भी टीम आपको लग रहा है कि मैच थोड़ा सा जीतने के चांसेस है उनके बल्लेबाजों पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस कर सकते हो। बात करें एक प्लेयर के एनालिसिस पर तो जे बेंजामिन पहला रीजन की इस मैच चल सकता है, आखिरी मैच फ्लॉप भी हुआ है। देखो आखिरी मैच फ्लॉप भी हुआ है और इससे पहले जब इसने इस टीम के खिलाफ मैच खेला था ना TVH के खिलाफ, वहां पर भी अड़तीस पॉइंट ला करके आया हुआ है। उससे पहले भी इसने काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके आया हुआ है। उससे पहले वाले मैच निन्यानवे पॉइंट ला करके आया हुआ है और हमारी टीम में कैप था और काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी करके दिया हुआ है। तो लेकर के जरूर चलूंगा, जो कि आपको इस समय बैरेना वॉरियर्स की टीम से कप्तानी भी करने वाला है। बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर खेल रहा है, ऐसा विकेट कीपर खेल रहा है, आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा। उसका एस जॉर्ज, जिसका नाम पहले बल्लेबाज में आ रहा था लेकिन अब जो है विकेट कीपर में आ रहा है, क्योंकि ऐसा विकेट कीपर खेल रहा है। TVH की टीम को से बल्लेबाज में ओपनिंग करेगा। आखिरी मैच ये भी चार बॉल पे जीरो रन बना करके दे पाया, लेकिन उससे पहले वाले मैच देखो यहाँ पे सिक्सटी थ्री, यहाँ पे फोर्टी एट, कोई मतलब कोई भी ऐसा मैच गया नहीं है जहाँ पे ये फ्लॉप गया हो। हर मैच में थोड़े बहुत पॉइंट्स दिला करके गया ही गया हुआ है, तो जरूरी प्लेयर रहेगा क्योंकि बल्लेबाज में ओपनिंग करने वाला है। उसके बाद यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन है, नंबर वन प्लेयर आप प्लेयर रहेगा जी पोप।
जो कि आपको TVH की टीम से बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करेगा, प्लस आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी करके देने वाला है। आखिरी मैच एक ओवर बॉलिंग किया, उससे पहले यहाँ पे भी एक ही ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर भी एक ओवर बॉलिंग किया हुआ है, यहाँ पर भी एक ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर भी एक ओवर बॉलिंग किया हुआ, बाकी उससे पहले बचे हुए सभी मैचेस में दो दो ओवर बॉलिंग करके दिया हुआ है, यानी कि एक से दो ओवर बॉलिंग भी करेगा, बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करने आएगा। आपको ये कहूँ आपके लिए इस मैच के लिए क्या वीसी के लिए नंबर वन चॉइस रहेगा, चाहे वो आप स्मॉल लीग टीम बना रहे हो या फिर जीएल की टीम क्यों ना बना रहे हो। बी जोसेफ आखिरी के अगर आप इसके नौ मैचेस देखोगे ना, ये मैच बारिश की वजह से कैंसिल हो गया, तो वहाँ पे तो मतलब कोई मैच कैंसिल हो गया, यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। इससे पहले आप यहाँ पे देखोगे सेवेंटी फोर, यहाँ पे वन सेवेंटी एट, यहाँ पे भी उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया हुआ है। यानी कि आखिरी के जो इसने छह मैचेस खेले ना, उससे सब पांच ऐसे मैचेस गए हुआ जहाँ पे इसने अस्सी करीब पॉइंट्स दिला करके गया हुआ हर मैच में। तो जरूरी प्लेयर रहेगा, ऐसा वीसी आपके लिए नंबर वन चॉइस रह सकता है। के कैबी आखिरी मैच हमें मिनी जीएल तक का वन कराने में मदद किया था, जहाँ पे किसी ने भी नहीं लिया था। आपको बॉलिंग से दो ओवर पूरा करके देने वाला है, लेकिन कई बार ऐसा भी हो रहा है ना जब इसको बॉलिंग करने का मौका मिल ही नहीं रहा है। आखिरी मैच इसने दो ओवर बॉलिंग किया, तीन विकेट मिले। यहाँ पे इसने एक ओवर भी बॉलिंग नहीं किया, एक ओवर भी बॉलिंग किया नहीं और बल्लेबाजी आई नहीं। यहाँ पे इसने एक ओवर बॉलिंग किया जहाँ पे इसको एक ही विकेट मिला। यहाँ पे इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा किया जहाँ पे इसको चार विकेट मिल गए। यहाँ पे इसने एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, यहाँ पे इसने एक ओवर बॉलिंग किया, फ्लॉप किया। उससे पहले बचे हुए सभी मैचेस में इसने एक एक ओवर बॉलिंग किया और सभी मैचेस में एक एक विकेट भी इसको मिला हुआ है। तो प्लेयर अच्छा है, बस बॉलिंग मिलने की देरी है। जूनियर हेनरी जो कि बल्लेबाज में तीसरे पे आएगा, प्लेयर ऐसा है ना जो कि सिर्फ आखिरी मैच में फ्लॉप हुआ है। उससे पहले देखो चौबीस, तैंतीस, यहाँ पे उनतालीस, यहाँ पे दस, यहाँ पे भी आप देखोगे उनतीस, पच्चीस, नाइन्टी वन, फोर्टी फाइव, बत्तीस और यहाँ पे सत्तर। लगभग हर मैच में परफॉर्मेंस करके दे दे रहा है, क्योंकि ऐसा प्लेयर है ना जो कि हर बॉल पे सिर्फ और सिर्फ छक्के और चौके मारने को जा रहा है। अगर आपको लग रहा है कि बरेना वॉरियर्स की टीम में जीतने वाली है, अगर आपको लग रहा है कि बरेना वॉरियर्स की टीम इस मैच में 120 के करीब रन बना करके दे सकती है, तो ये दोनों प्लेयर्स का मिला करके ना, ये दोनों प्लेयर्स का मिला करके आपको 70 के करीब पॉइंट्स मिनिमम मिनिमम मिलेगा ही मिलेगा। एम मैथ्यूज बल्लेबाजी में ओपनिंग करेगा, जूनियर हेनरी बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा। दोनों में से कोई एक ऐसा प्लेयर भी हो सकता है जो कि आपको अकेले ही सत्तर पॉइंट्स दिलाते हैं, और कोई एक ऐसा हो सकता है जो कि आपको तीस के करीब पॉइंट्स दिलाए। यानी कि मुझे उम्मीद यही है कि ये दोनों को मिलाकर के अस्सी मिनिमम पॉइंट्स मिलने ही मिलने वाले हैं। मैं जूनियर हेनरी को लेकर के सर जे ऑगिन आखिरी मैच इसने बल्लेबाजी से परफॉर्मेंस किया। आपने देखा 16 बॉल पर करीब बत्तीस रन बना करके दिया हुआ, लेकिन उससे पहले देखो यहाँ पे एक भी ओवर बॉलिंग नहीं मिला, बल्लेबाजी से फ्लॉप किया। यहाँ पे एक भी ओवर बॉलिंग नहीं मिला, बल्लेबाजी से फ्लॉप हुआ। यहाँ पे एक ओवर बॉलिंग मिला, एक विकेट मिला। यहाँ पे इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा किया, एक विकेट मिला हुआ है। यहाँ पे भी इसने दो ओवर बॉलिंग किया। जब भी इसको बॉलिंग मिल रहा था ना तभी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा था, लेकिन आखिरी मैच इसने बल्लेबाजी से अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया हुआ है। बल्लेबाजी में सिक्स नंबर पे आ रहा है, बॉलिंग करने का कोई मौका मिल नहीं रहा है, तो मैं इसको नहीं लेकर के चल रहा हूँ। आपको एक काम करना है, जे ऑगिन अगर आपको लग रहा है कि ये बॉलिंग करने वाला आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा, एम मैथ्यूज जो कि बल्लेबाजी में ओपनिंग करने वाला है, ये दोनों में से आपको किसी एक प्लेयर को लेकर के जरूर चलना है। अब इसके लिए आप यहाँ से के कैबी और जूनियर हेनरी इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को मिस करके चल सकते हो। बात करेंगे अपने ऑलराउंडिंग ऑप्शन है, नंबर वन प्लेयर आपके लिए जी टाइसन और कुर्तले एंजल में रहेंगे।
बात करेंगे अपने बच्चे हुए प्लेयर्स की, उससे पहले देखो ये जो मैं आपको एक टीम बना के दिखा रहा हूँ ना, ये एक इनिशियल टीम है जो कि लाइनअप आने से पहले की टीम है। टॉस होगा, लाइनअप आएगा, उसका प्लेइंग इलेवन आएगा, उसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे। तो उसके बाद जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी वो मैं आखिरी के पाँच मिनट में इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी खुद की फाइनल टीम भेज दूंगा, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा। आगे वाले मैचेस मान लो जिसमें मैं वीडियोस नहीं भी बना पाऊंगा उसकी भी टीम आपको यहाँ पे मिल जाएगी। हमारे टेलीग्राम चैनल के पास सिक्सटी, सिक्सटी टू थाउजेंड के करीब सब्सक्राइबर पहले से फ्री में ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन हो सकते हैं, यहाँ पे आपको ज्वाइन होना फ्री है, करना कुछ भी नहीं। आप जिस वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर टच करोगे तो आप सीधे सीधे हमारे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, जहाँ पे आपको सबसे ऊपर हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा ना, उसमें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक ब्लू लिंक से लिंक देखने को मिल जाएगा, इस ब्लू लिंक पर क्लिक करके आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल को आप फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। तो ज्वाइन होना मत भूलना, ज्वाइन होना फ्री भी, आसान भी और जरूरी भी रहने वाला है। बात करें यहाँ से जी, जी टाइसन बल्लेबाज में कहाँ पे आ रहा है, आठवें नंबर पे आ रहा है। बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा कर रहा है। बल्लेबाज में जब भी मौका मिल रहा है ना, वहाँ पे आपको दस पंद्रह बीस रन बना करके दे सकता है, लेकिन मौका बहुत ही कम मिल रहा है। बॉलिंग से आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करके दे ही दे रहा है, तो जरूरी प्लेयर रहेगा। कुर्तले एंसल्म बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करेगा, बल्लेबाजी में भी सेवन नंबर पे आएगा। प्लेयर अच्छा है, कई बार इसने बल्लेबाजी से भी रन बना करके दिया हुआ है। यहाँ पे इसने बल्लेबाजी से सोलह रन बनाए, आखिरी मैच में भी इसने बल्लेबाजी से आपने देखा पंद्रह रन के करीब बना करके दिया हुआ है। और बॉलिंग से भी इसको अक्सर एक विकेट के करीब मिल जा रहे हैं, तो लेकर के जरूर चलूंगा। दी अलेक्जेंडर जो कि आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, इकोनॉमिकल बॉलर है। यहाँ पे भी इसको एक विकेट मिला, यहाँ पे भी इसको एक विकेट मिला हुआ है, तो बॉलिंग से एक विकेट के लिए आप लेकर के चल सकते हो। बाकी बहुत ज़्यादा अच्छा कोई बॉलर है नहीं। आपको लग रहा है कि TVH की टीम सामने वाली टीम के दसों विकेट गिराने वाली है, वहाँ पे आप डी अलेक्जेंडर को लेकर के चल सकते हो। बॉलिंग ऑप्शन मैं यहाँ से ये जॉली को लूंगा, जे जेम्स को लूंगा, उसका ई बुर्तन को लेकर के चलूंगा। क्यों? जे जोसेफ ने आखिरी मैच एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, यहाँ पे भी एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, यहाँ पर भी इसने एक ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर भी इसने एक ओवर बॉलिंग किया, यहाँ पर भी इसने एक ही ओवर बॉलिंग किया हुआ है। यानी कि बहुत कम ऐसे मैचेस जा रहे हैं जहाँ पे इसको बॉलिंग करने का मौका मिल रहा है। यही रीजन है कि मैं लेकर के नहीं चल रहा हूँ। अगर बरेना की टीम पहले बॉलिंग कर रही होगी तो आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रह सकता है, अगर आपको लग रहा है कि दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा। लेकिन हाँ, अगर इसने बॉलिंग कर दिया ना तो मिनिमम आपको दो से तीन विकेट लेकर के जाएगा ही जाएगा। विकेट टेका बॉलर है, लेकिन बॉलिंग करने का मौका नहीं मिल रहा। सेम वही है एंथोनी का भी है, इसको भी बॉलिंग करने का मौका नहीं मिल रहा। एफ बेंजामिन, आपको करना है कि आपको ई बुर्तन और एफ बेंजामिन में से किसी एक प्लेयर को लेकर के चलना है। दोनों में से जो भी आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मैं यहाँ से सोच रहा हूँ कि एफ बेंजामिन को लेकर के चलूँ, क्योंकि इसके पास एक्सपीरियंस लेवल भी ज़्यादा है। ये इसकी टीम का आखिरी सीजन का one of the best bowler भी था और विकेट टेकर बॉलर भी है, तो जरूरी प्लेयर रह सकता है। बात करें अपने क्या वीसी के बारे में, जो कि एक स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। मैं अपनी टीम में क्या वीसी किसको लूंगा, उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज़्यादा आपको लो एंट्री फीस जो है ना इलेवन चैलेंजर्स पे ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पर एक बार अपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे, दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे इलेवन चैलेंजर्स आपको इतना ज़्यादा आपको लो एंट्री फीस देखने को मिलेगा। यानी कि आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपका लॉस कवर भी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा आपको लो एंट्री फीस भी देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे लो कंपटीशन लेवल भी देखने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजर्स आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे इलेवन चैलेंजर्स भी लगाने वाला हूँ। मैं भी मैं कैप लेकर के चल रहा हूँ, जी पॉप को बीस जोसेफ को ऐसा वीसी लेकर के चलने वाला हूँ। बाकी इसके अलावा आपके लिए जे बैन सभी ने ऐसा क्या वीसी एक अच्छा प्लेयर रह सकता है। बाकी ऐसा कोई भी इतना अच्छा ऑप्शन नजर नहीं आ रहा है। ये एक हमारी इनिशियल टीम है, इसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे, तो जो भी फाइनल टीम होगी वो मैं अपने Telegram Channel को आपको फ्री में भेज दूंगा, तो ज्वाइन करना मत भूलना। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं।